तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी Bihar paramedical 2023 की तैयारी करना चाहते हैं, बिल्कुल बेसिक से पढ़ना चाहते हैं, ऑल सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहते हैं, हर एक वो टॉपिक पढ़ना चाहते हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों आप लोग के लिए एक न्यू बैच स्टार्ट किया जा रहा है 20 तारीख से। और इस बैचेस में आपको डेली लाइव क्लासेस दी जाएंगी, रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा, weekly mega test, daily classes PDF और उसके बाद लास्ट 15 इयर्स का पीवाईक्यू भी करवाया जाएगा। तो दोस्तों अभी ज्वाइन कीजिए हमारे इस कोर्स को मात्र 650 रुपीज़ में। इसके लिए आपको जाना होगा प्ले स्टोर पे और वहाँ सर्च करना होगा Study with Ritesh. जी हाँ, प्ले स्टोर पे जाने के बाद आप लोग इंस्टॉल कीजिए हमारे एप्लीकेशन Study with Ritesh को और अनलॉक कीजिए अपने सभी कोर्सेज को मात्र 650 रुपीज़ में। और अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पे हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं।
A very special good evening everyone. So कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो my dear student, आज की क्लास आप सभी प्यारे विद्यार्थियों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की सेशन में हम लोग हिंदी के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को करने जा रहे हैं, जो आपके Bihar paramedical 2023 के एग्जाम ऑफ पॉइंट व्यू से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगी। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आज की क्लास को हम लोग करते हैं स्टार्ट। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप सभी प्यारे विद्यार्थियों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग इस चैनल पे नए हो, पहली बार हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो अब तो जी हाँ गाइज, आपकी स्क्रीन पे एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन आ चुकी है और इस क्वेश्चन में पूछी जा रही है कि कौन सा शब्द अशुद्ध है। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे अशुद्ध वर्तनी की चर्चा की गई है, तो आप सभी को यहाँ पे बतानी है कि अशुद्ध वर्तनी कौन सी है। आपका यहाँ पे चयन करनी है अशुद्ध वर्तनी की। जी हाँ, तो आप लोग बताएंगे यहाँ पे ऑप्शन ए है समर्थन, ऑप्शन बी दरिद्रता, ऑप्शन सी स्निग्ध और ऑप्शन डी तपस्या। जी हाँ बच्चों, आप लोग बताइए यहाँ पे अशुद्ध वर्तनी इनमें से कौन सी होगी। तो यहाँ पे बच्चों मैं अगर वर्तनी की बात करूँ तो जैसा कि मैं आपको प्रीवियस क्लास में बता रखा था कि किसी शब्द में आए हुए अक्षरों को और मात्राओं सहित कहने या लिखने की रीति को वर्तनी कहा जाता है। बट यहाँ पे वर्तनी का, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ वर्तनी का, तो वर्तनी का संबंध का सीधा संबंध उच्चारण से होता है। जी हाँ बच्चों, जैसा कि मैं आप सभी को बता रखा हूँ, तो मैं भी आप लोगों को याद भी होगा, वर्तनी का सीधा संबंध का सीधा संबंध बच्चों कहाँ से होता है, तो उच्चारण से होता है। अगर मैं साधारण शब्दों में आप लोगों को समझाऊं तो यदि उच्चारण शुद्ध होगा तो वर्तनी भी शुद्ध होगी। जी हाँ बच्चों, तो इस पॉइंट को आप लोग लिख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे है। यहाँ पे शुद्ध का भी लिख लीजिए और अशुद्ध का भी लिख लीजिए। तो क्या आप लोग लिखोगे बच्चों, यदि उच्चारण शुद्ध होगा तो वर्तनी भी शुद्ध होगी। जी हाँ, तो जी हाँ बच्चों, यहाँ पे शुद्ध का क्या होगा, तो यदि उच्चारण शुद्ध होगा तो वर्तनी भी हमारी शुद्ध होगी। बट यहाँ पे अगर मैं अशुद्ध की बात करूँ तो अशुद्ध का क्या कहता है बच्चों, साधारण शब्दों में डिफिनेशन, यदि उच्चारण अशुद्ध होगा तो वर्तनी भी आपकी अशुद्ध होगी, ठीक है ना। तो इस पॉइंट को आप लोग लिख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्योंकि यहाँ पे अशुद्ध और शुद्ध पहचानने के लिए आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिशियल होगी, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे बच्चों यहाँ पे कॉमा देकर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यदि उच्चारण अशुद्ध होगा, ठीक है, यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा, यदि उच्चारण अशुद्ध होगा तो हमारी वर्तनी भी क्या होगी, वो भी अशुद्ध होगी। तो इस पॉइंट को आप लोग लिख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक नोट बनाकर आप लोग लिख लेना बच्चों, ठीक है, नोट नंबर वन और नोट नंबर टू, ठीक है। चलिए अब बताइए आप लोग यहाँ पे करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगी। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे ऑप्शन ए है समर्थन, तो समर्थन हो गया बच्चों। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन बी आपका दरिद्रता हो गया, और ऑप्शन सी आपका स्निग्ध हो गया, और ऑप्शन डी आपका तपस्या हो गया। तो ये तीनों बच्चों यहाँ पे ये क्या है बताइए आप लोग फटाफट। तो ये तो तीनों बच्चों यहाँ पे शुद्ध वर्तनी है। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे कोई भी अशुद्धि का यहाँ पे प्रकट नहीं की जा रही है, क्योंकि यहाँ पे उच्चारण करने से ही यहाँ पे आपको अनुभव होगा कि ये हमेशा शुद्ध ही है और ये शुद्ध ही लिखा गया है। तो यहाँ पे बच्चों ये हमारा तीनों क्या होगा, तो शुद्ध वर्तनी होगा। बट यहाँ पे बच्चों जो दरिद्रता है ये हमारा अशुद्ध है, ठीक है। अब अशुद्ध कैसे है बच्चों, क्योंकि दरिद्रता नहीं होता है बच्चों, दरिद्रता होता है। तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा इसका सही प्रोनाउंसिएशन क्या होगा और सही शुद्ध शब्द क्या होगा, यानी शुद्ध वर्तनी क्या होगी। तो आप लोग लिख लीजिएगा यहाँ पे कि आप लोगों को ध्यान में रहेगा बच्चों। दरिद्रता का यहाँ पे शुद्ध रूप यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, आप लोग लिख लीजिएगा बच्चों, ठीक है। तो दरिद्रता का बच्चों यहाँ पे शुद्ध रूप होगा आपका दरिद्रता, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन है बच्चों, इस नोट को आप लोग एनी how लिख लीजिएगा। तो जी हाँ, अगर बच्चों आप सभी ने ऑप्शन नंबर बी को अगर लॉक किया है देन आंसर आपका सही है। यहाँ पे option B is the correct answer हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की और नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है और ये भी काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है बच्चों। और इसमें पूछा जा रहा है आपसे किसमें अव्ययी भाव समास है। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे आप सभी को समास से रिलेटेड क्वेश्चन दी गई है। तो आई होप आप सभी ने समास के बारे में पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है अच्छे से, अगर आप लोगों को समझ में नहीं आई है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप सभी को जरूर मैसेज करनी है कि जी सर आप बताइए, एक सेपरेट वीडियो लाइए समास पे, तो, तो वीडियो बच्चों मैं आप सभी के लिए ज़रूर लाऊंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे चलिए पहले आप लोग इस क्वेश्चन का जवाब यहाँ पे दे दीजिए, किसमें अव्ययी भाव समास है। जी हाँ बच्चों, ऑप्शन ए है देहलता, ऑप्शन बी आजन्म, ऑप्शन सी सत्याग्रह और ऑप्शन डी ग्रामगत। जी हाँ बच्चों, आप लोग बताइए यहाँ पे फटाफट यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगी। यहाँ पे अव्ययीभाव समास की बात की गई है, तो आप सभी लोग पहले अव्ययीभाव समास का डिफिनेशन पे जाइए। जी हाँ बच्चों, किसी भी सवाल का जवाब देने से पहले उस क्वेश्चन पे आप लोग विचार कीजिए, उस क्वेश्चन की गहराइयों तक आप लोग पहुंचिए बच्चों कि वो जो शब्द दी गई है उस क्वेश्चन में उसका क्या अर्थ निकलता है, उसका मीनिंग क्या है, उसका क्या कहना है बच्चों। जी हाँ बच्चों, अगर आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा तो आप लोग इसका जवाब जरूर बता दोगे। तो जी हाँ गाइज, आप लोग ईमानदारी पूर्वक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि अव्ययीभाव समास इसमें से कौन सा होगा, देहलता, आजन्म, सत्याग्रह या, या ग्रामगत। जी हाँ बच्चों, आप लोग बताएंगे फटाफट यहाँ पे ये करेक्ट आंसर इसकी क्या होगी। तो जी हाँ बच्चों, अगर आप सभी प्यारे विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर अगर बी को लॉक किए हो then answer आपका सही है, अव्ययीभाव समास आपका आजन्म हो जाएगा, अर्थात जन्म से लेकर। जी हाँ बच्चों, अगर आपसे पूछ दिया जाएगा कि आजन्म का समास विग्रह कीजिए, जी हाँ, तो आप लोग क्या करोगे, तो आजन्म का बच्चों समास विग्रह क्या होगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट यह सब क्वेश्चन है बच्चों, आप सभी को रट लेना है और इसका शॉर्ट ट्रिक भी मैं आप सभी को बताऊंगा, तो आप सभी लोग ज़्यादा यहाँ पे परेशान ना हो। बट आप लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बस आप लोग कमेंट कर देना कि जी सर आप बताइए यहाँ पे शॉर्ट वे में कैसे आप लोग समझ पाएंगे समाज को, तो मैं आपको लाऊंगा बच्चों। तो आज जन्म का यहाँ पे समास विग्रह क्या होगा बताइए आप लोग फटाफट। तो जन्म से लेकर, जी हाँ बच्चों, जन्म से लेकर, ठीक है। और यह हमारा कौन सा समास कहलाएगा, यह हमारा अव्ययीभाव समास कहलाएगा। तो आप लोग इस पॉइंट को लिख लीजिएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे बात आई है बच्चों देहलता, जी हाँ, तो यहाँ पे बताइए इसका समास विग्रह क्या होगा, यह और कौन सा समास कहलाएगा। जी हाँ बताइए आप लोग फटाफट यहाँ पे यह कौन सा समास कहलाएगा। तो जी हाँ बच्चों, यह हमारा कर्मधारय समास कहलाएगा और इसका समास विग्रह क्या होगा बताइए आप लोग फटाफट। इसका समास विग्रह होगा बच्चों, यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ लता रूपी कमल। जी हाँ बच्चों, क्या होगा, तो लता रूपी कमल इसका समास विग्रह हो जाएगा। और यह हमारा कौन सा समास कहलाएगा, तो यह हमारा कर्मधारय समास कहलाएगा। जी हाँ बच्चों, कर्मधारय समास का डिफिनेशन क्या कहता है, जिस समाज के दोनों शब्दों के बीच विशेषण विशेष अथवा उपनाम उपनय का संबंध हो उसे हम लोग कर्मधारय समास कहते हैं। तो जी हाँ बच्चों, आप सभी ने अगर यहाँ पे डिफिनेशन याद होगी तो आप लोग यहाँ पे बना लोगे कि यह हमारा कौन सा समास कहलाया, तो यह हमारा कर्मधारय समास कहलाएगा। मैं ठीक है, मैं बट बच्चों आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी एक्स्ट्रा पॉइंट आपको लिखवाई जाती है आप लोग इसे जरूर नोट कीजिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी आपके एग्जाम के लिए बच्चों, ठीक है ना। अब बात आई है बच्चों यहाँ पे सत्याग्रह। जी हाँ बच्चों, तो आप लोग बताइए यहाँ पे फटाफट, यहाँ पे सत्याग्रह इसका यहाँ पे क्या होगा समास विग्रह, और यह कौन सा समास है। जी हाँ बताइए आप लोग फटाफट सत्याग्रह। तो यहाँ पे सत्याग्रह बच्चों तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो तत्पुरुष समास का यहाँ पे क्या कहता है डिफिनेशन, तो जिस समाज में उत्तर पद प्रधान हो तथा समाज करने के उपरांत विभक्त कारक चिन्ह का लोप हो उसे हम लोग तत्पुरुष समास कहते हैं। तो यहाँ पे बच्चों मैं लिख देता हूँ सत्याग्रह का समास विग्रह क्या होगा, तो सत्य के लिए आग्रह। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे क्या होगा, सत्य के लिए आग्रह। इसका सत्याग्रह का यहाँ पे समास विग्रह हो गया, क्योंकि विग्रह से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा बच्चों, इसीलिए मैं सभी का यहाँ पे विग्रह करवा दे रहा हूँ, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, आप लोग अच्छे से इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। सत्य के लिए आग्रह, और यह हमारा कौन सा समास कहलाएगा, तो यह हमारा तत्पुरुष समास है बच्चों, सत्याग्रह। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ तत्पुरुष समास, ठीक है बच्चों। चलिए अब तो बताइए बच्चों यहाँ पे ग्रामगत का समास विग्रह क्या होगी, फटाफट बताइए बच्चों यहाँ पे ग्रामगत का यहाँ पे समास विग्रह क्या होगी, फटाफट बताएंगे आप लोग। तो जी हाँ बच्चों, ग्रामगत का यहाँ पे समास विग्रह क्या होगी, तो ग्रामगत का समास विग्रह भी यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बच्चों। तो ग्राम को गया हुआ, जी हाँ आप लोग यहाँ पे लिख लीजिएगा। समास विग्रह बच्चों आपसे पूछ दिया जाएगा, तो आप लोग ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए ये सब क्वेश्चन है बच्चों, जो भी करवाया जा रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, आप लोग इसको हल्का में ना लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाली है। ग्रामगत का यहाँ पे क्या होगा समास विग्रह, तो ग्राम को गया हुआ, और यह कौन सा समास कहलाएगा, अगर आपसे पूछ दिया जाएगा कि यह कौन सा समास कहलाएगा ग्रामगत, तो आप सभी का क्या जवाब रहेगी बच्चों, तो यह हमारा तत्पुरुष समास होगा। जी हाँ, तो यहाँ पे आप लोग लिख दीजिए ग्रामगत हमारा कौन सा समास हुआ, तो यह हमारा तत्पुरुष समास रहा डिफिनेशन के अकॉर्डिंग बच्चों। और यहाँ पे मैं डिफिनेशन तो नहीं लिख सका, बस मैं बोल दिया हूँ, तो आप लोग लिख लीजिएगा बच्चों। ये शॉर्ट वे और शॉर्ट ट्रिक वाला मैं डिफिनेशन आप सभी को मैं बताया हूँ बच्चों, ठीक है ना। तो आप लोग इसको जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। यानी जिस समाज में उत्तर प्रधान हो तथा समाज करने के उपरांत विभक्त कारक चिन्ह का लोप हो, उसे हम लोग तत्पुरुष समास कहते हैं। तो आप लोग इसको लिख लीजिएगा बच्चों, बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए। चलिए अब इसके बाद क्या हम लोग अगले प्रश्नों की ओर मूव करें, तो हाँ जी हम लोग बढ़ते हैं अब अगले प्रश्नों की ओर। आप, आप लोग वीडियो को पॉज करके लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों की ओर बच्चों हम लोग मूव करते हैं, और अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पे आ चुकी है, और ये भी काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है, और इसमें पूछा जा रहा है अग्र का विलोम है। जी हाँ बच्चों, यानी अग्र का विलोम क्या होगा, यानी यानी विपरीत शब्द आपसे पूछा जा रहा है। जी हाँ बच्चों, अग्र का उल्टा बताइएगा, यानी विपरीत शब्द बताइए क्या होगा, फटाफट बताएंगे बच्चों आप लोग। इसका तो जवाब आप लोग दीजिए फटाफट, यहाँ पे वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोग अपना जवाब दीजिए। तो अग्र का विपरीत क्या होगा, तो अग्र का मतलब बच्चों हो जाएगा अगला, या पहला या अगला भाग। जी हाँ बच्चों, तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा, यहाँ पे आप लोगों को डाउट क्रिएट नहीं होगी, ठीक है। तो अगला भाग, जी हाँ बच्चों, तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए, हम लोग अगर ऑप्शंस की ओर मूव करेंगे तो ऑप्शंस हमारा क्या कहता है कि ऑप्शन ए है अवरोही, ऑप्शन बी विग्रह, ऑप्शन सी अंत और ऑप्शन डी पश्चात। जी हाँ बच्चों, तो बताइए फटाफट, मैं यहाँ पे आप सभी को अर्थ भी बता दिया कि अर्थ इसका क्या होगा। अब तो आप लोग बता दीजिए यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जी। तो जी हाँ बच्चों, अगर आप सभी प्यारे विद्यार्थी ऑप्शन नंबर अगर डी को लॉक कर रहे हो देन आंसर आपका यहाँ पे सही है, option D is the correct answer. अग्र का क्या होगा यहाँ पे विलोम शब्द, तो पश्चात होगा। पश्चात कैसे होगा कि यहाँ पे अगर मैं वाक्यों में इसका प्रयोग करूंगा बच्चों अग्र का, तो वह अग्र का अगर वाक्यों में आप लोग प्रयोग करोगे तो क्या बनेगा, इस वाहन का अग्र भाग टूट गया। जी हाँ बच्चों, यानी अगला भाग टूट गया। तो आप लोग लिख लीजिएगा अग्र का यहाँ पे अगर आप लोग वाक्यों में प्रयोग करोगे तो इसका क्या होगा, फटाफट आप लोग लिख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों ये सब पॉइंट। यहाँ पे आपको वाक्य के अकॉर्डिंग भी दे दिया जाएगा, तो आप लोगों को यहाँ पे बता देनी है। इस वाहन का अग्रभाग टूट गया। जी हाँ बच्चों, आप लोग यहाँ पे इस चीज़ को लिख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे टूट गया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको वाक्यों में भी कन्वर्ट कर दिया। तो अगर का बच्चों मतलब यहाँ पे देखिए अगला पहला या अगला भाग हुआ, लेकिन यहाँ पे पश्चाताप ऑप्शन में आपका यहाँ पे सही होगा, यानी दिए गए प्रश्न का राइट आंसर यहाँ पे पश्चाताप होगा, ठीक है। बाद में इसका अर्थ हो जाता है बच्चों पश्चाताप, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे लिख लीजिएगा इसका अर्थ। अगर इसको वाक्यों में आप लोग प्रयोग करोगे तो इसका वाक्य क्या बनेगा, तो धूम केतु का पश्चाताप भाग आकाश में दिखाई दे रहा है। जी हाँ बच्चों, जी हाँ बच्चों, तो यहाँ पे आप लोग दोनों यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ, इसका वाक्यों में भी प्रयोग करके लिख दिया हूँ और अर्थ भी आप सभी को मैं बता दिया। जी हाँ बच्चों, तो आप लोग यहाँ पे इसको लिख लीजिएगा। तो बच्चों मैं इसको यहाँ पे इरेज कर देता हूँ और ये जो तीन और बच गए हैं ऑप्शंस आपके, इसको भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ, इसको भी डिफाइन कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो मैं इसको इरेज कर दे रहा हूँ, आप लोग वीडियो को पॉज करके यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसको मैं इरेज कर दिया। इरेज करने के बाद बच्चों मैं यहाँ पे इन सभी का भी मैं बता देता हूँ क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए अवरोह, अवरोह का क्या होगा विलोम, तो बच्चों ये खीद एक अवरोह है, ठीक है। तो इसका बच्चों ये किसका यहाँ पे हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा अवरोह का विलोम शब्द हो जाएगा, ठीक है। अवरोह का विलोम शब्द क्या होगा, अवरोह होगा। तो अवरोह का मतलब क्या होता है, अवरोह का अर्थ क्या होता है, तो चढ़ना होता है। जी हाँ बच्चों, इसका अर्थ भी आप लोग लिख लीजिएगा, चढ़ना होता है। और अवरोह का, अवरोह का अर्थ क्या होगा बच्चों, तो उतरना होगा। जी हाँ बच्चों, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे इसका अर्थ भी लिख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। फिर यहाँ पे बात आई है विग्रह, विग्रह का बताइए आप लोग फटाफट यहाँ पे क्या होगा, तो विग्रह का बच्चों यहाँ पे संधि होगा।
जी हाँ, विग्रह का संधि होगा। और तो चलिए इसके बाद यहाँ पे बताएंगे अब आप सभी लोग अंत का क्या होगा विलोम शब्द। जी हाँ बच्चों, तो अंत का हो जाएगा बच्चों आदि हो जाएगा, अदि हो जाएगा, अनंत हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आरंभ हो जाएगा ये। तो यहाँ पे बच्चों ये सब किसका यहाँ पे विलोम शब्द हो जाएगा, तो अंत का विलोम शब्द हो जाएगा, ठीक है। तो आप सब ये सबको नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है बच्चों, यहाँ पे विलोम शब्द से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको पूछती है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए क्या इसके बाद हम लोग अगले प्रश्नों की ओर मूव करें। तो जी हाँ बच्चों, चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है। पूछा जा रहा है सायकाल गायों के चर कर लौटने का समय कहलाता है। जी हाँ बच्चों, यानी जब गाय चरने जाती है और जब शाम में लौट कर आती है घर, तो उस समय को, उस काल को क्या कहा जाता है, एक नाम दिया जाता है। तो आप लोग बताइएगा उस संध्या काल के गायों को चढ़ कर लौटने का समय क्या कहलाता है, आप लोग बताइएगा फटाफट। यहाँ पे ऑप्शन है बच्चों संध्या, ऑप्शन बी गोधुली, ऑप्शन डी गोधूम और ऑप्शन डी गोकाल। जी हाँ बच्चों, आप लोग बताएंगे फटाफट यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगी ये प्यारे से क्वेश्चन का। तो जी हाँ बच्चों, अगर आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का जवाब आ रही है option number B, it is correct answer. जी हाँ, option B is the right answer आपका यहाँ पे हो जाएगा। यानी संध्या काल में जब गाय लौट कर आती है तो उस समय को गोधूली कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इसको लिख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। चलिए बच्चों, इसके बाद अब हम लोग अगले प्रश्नों की ओर मूव करते हैं और अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पे आ चुकी है और ये भी काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है और इसमें पूछा जा रहा है आपसे, सखी वह मुझसे कह के जाते हैं शीर्षक काव्यांश किस कृति से लिया गया है। जी हाँ बच्चों, यह एक कविता है, इस शीर्षक काव्यांश किस कृति से लिया गया है यहाँ पे आप सभी को बतानी है। सखी वह मुझसे कह के जाते हैं, बताइए फटाफट यहाँ पे बच्चों आप सभी लोग बताएंगे यह किस कृति से लिया गया है, ठीक है। तो बताएंगे ऑप्शन ए है Ramayan, option B Saket, option D Mahabharat और ऑप्शन डी यशोधरा। यहाँ पे तो बताएंगे आप लोग बच्चों, प्यारा प्यारा सा यहाँ पे क्वेश्चन है और इस प्यारे प्यारे क्वेश्चन का जवाब आप लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देनी है। बताइए आप लोग फटाफट, रामायण होगा, संकेत होगा, महाभारत होगा या यशोधरा होगा। तो जी हाँ बच्चों, अगर आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का जवाब आ रही है option number D, it is correct answer, यानी यह शीर्षक काव्यांश आपको यशोधरा से लिया गया है, ठीक है। अगर मैं बात करूं इस कविता का रचयिता कौन है, जी हाँ बच्चों, जो ये सखी वह मुझसे कह के जाते हैं, इस शीर्षक के रचयिता कौन है, बताइए आप लोग फटाफट यहाँ पे बताएगा। तो इसके रचयिता बच्चों यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इसके रचयिता आपको मैथिली शरण गुप्त जी हैं। जी हाँ बच्चों, यह एक बहुत ही छायावादी कवि के तौर पे जाने जाते थे, तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा इसके रचयिता के नाम क्या है बच्चों? तो इसके रचयिता के नाम आपका है यहाँ पे मैथिली, ठीक है, मैथिली शरण। आप लोगों ने इनका स्टोरी भी पढ़ा होगा, इनकी काफ़ी कविताएं भी हैं जो कि काफ़ी छायावादी कवि के तौर पे जाने जाते थे, ठीक है। चले तो यहाँ पे लिख लीजिएगा, इसके यहाँ पे राइटर का नाम क्या है तो मैथिली शरण गुप्त जी, ठीक है। चलिए चलिए बच्चों, अगर इसके बाद मैं अगर बात करूँ रामायण की, तो बताइए आप लोग रामायण के रचयिता कौन है, ये किनके द्वारा यहाँ पे लिखी गया था? तो ये बच्चों महर्षि, आप सभी को पता भी होगा, महर्षि वाल्मीकि जी के द्वारा यह रचित, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पे लिख लीजिएगा, इनके राइटर कौन है तो महर्षि वाल्मीकि जी हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं रामायण का दूसरा नाम क्या है, दूसरा नाम से इसको क्या बोला जाता है, तो अगर आपसे पूछ दिया जाएगा कि रामायण का दूसरा नाम आप लोग बताइए, तो आप लोगों का क्या जवाब होगा बच्चों? तो रामचरितमानस। जी हाँ बच्चों, रामायण को रामचरितमानस इसका यहाँ पे दूसरा नाम है, तो आप लोग इसको भी जान लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। चलिए इसके बाद मैं बात करूं बच्चों महाभारत की, तो बताइए आप लोग फटाफट महाभारत के रचयिता कौन है? जी हाँ बच्चों, फटाफट आप लोग बताइएगा। तो जी हाँ बच्चों, वेद व्यास को श्रेय दिया जाता है महाभारत के लिए। जी हाँ, तो आप लोग वेद व्यास जी के द्वारा यहाँ पे किया गया था। जी हाँ बच्चों, तो आप लोग यहाँ पे लिख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सब क्वेश्चन है। चलिए अब इसके बाद क्या हम लोग अगले प्रश्न की ओर बढ़े, तो हाँ जी बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पे आ चुकी है और ये भी काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है और इसमें पूछा जा रहा है आपसे निम्नलिखित में कौन सा संधि शुद्ध है। जी हाँ बच्चों, आप लोग बताइएगा निम्नलिखित में कौन सी संधि शुद्ध है। ऑप्शन ए है उल जोर लास उल्लास, ऑप्शन बी उत जोर लास उल्लास, ऑप्शन डी सन जोर गम संगम और ऑप्शन डी उद जोर धत उद्धत। बताइए आप लोग फटाफट यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगी। जी हाँ बच्चों, बताइए आप लोग फटाफट यहाँ पे। तो अगर बच्चों आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का जवाब आ रही है option number B, it is correct answer, यानी इसका यहाँ पे सही संधि विच्छेद बच्चों हो जाएगा उत जोर लास उल्लास हो जाएगा, ठीक है।
तो जी हाँ बच्चों, संधि का डेफिनेशन यहाँ पे क्या कहती है कि संस्कृत हिंदी, जी हाँ बच्चों, संस्कृत हिंदी एवं अन्य भाषाओं में परस्पर स्वरों या वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को संधि कहा जाता है। जैसे समजोर क्या होगा, जैसे समजोर तोष क्या होगा बच्चों, बताइए आप लोग फटाफट। समजोर तोष यहाँ पे क्या होगा, संतोष। जी हाँ, तो इसके परस्पर मेल को यहाँ पे क्या कहा जाता है, तो संधि कहा जाता है, ठीक है। तो, तो जो भी बच्चे यहाँ पे अच्छे से अगर पढ़े होंगे संधि को, तो वहाँ पे जवाब उनकी करेक्ट आ रही होगी। जी हाँ, उत जो लाश उल्लास हो जाएगा। जी हाँ बच्चों, तो वैसे ही यहाँ पे option B is the correct answer हुआ। जी हाँ, तो यहाँ पे अब बात आई है बच्चों उत जोर धत उद्धत होगा, नहीं बच्चों ये हमारा गलत है। समजोर गम संगम होगा, नहीं बच्चों ये भी हमारा गलत है। और उल जोर लाश उल्लास, तो ये तो ऑलरेडी यहाँ पे गलत ही है। बट इन दोनों का क्या होगा बताइए आप लोग फटाफट। ऑप्शन सी और ऑप्शन डी का यहाँ पे संधि शुद्ध अगर आप लोग यहाँ पे किया जाएगा तो आप लोगों को यहाँ पे क्या लिखोगे आप लोग बताइए फटाफट यहाँ पे। तो जी हाँ, यहाँ पे देखिए संगम का क्या होगा, मैं लिख दे रहा हूँ बच्चों, संगम का आपका यहाँ पे हो जाएगा समजोर गम।
क्या सम जोड़ गम, यह हमारा क्या हुआ, संगम हुआ। तो ऐसे इसका यहाँ पे संधि होगा बच्चों। फिर उसके बाद यहाँ पे उद्दत का अगर मैं बात करूं तो इसका बताइए आप लोग फटाफट क्या होगा। तो जी हाँ, इसका यहाँ पे हो जाएगा संधि विग्रह बोल सकते हैं या संधि विच्छेद आप लोग बोल सकते हैं, दोनों में से कुछ भी आप लोग बोल सकते हो। तो संधि विच्छेद आप लोग कीजिए इसका, तो इसका बच्चों हो जाएगा उत जोड़ उत जोड़ हत। जी हाँ बच्चों, उत जोड़ हत हमारा क्या हो जाएगा, उद्दत हो जाएगा। तो यहाँ पे आप तो चलिए यहाँ पे अब देखिए हमारा option B is the correct answer हो गई थी, ठीक है। चलिए अब इसके बाद क्या हम लोग अगले प्रश्नों की ओर मूव करें। तो जी हाँ बच्चों, चलिए हम लोग अगले प्रश्नों की ओर मूव करते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं पूछ दूंगा कि कितने प्रकार के होते हैं, जी हाँ बच्चों, तो संधि आपका तीन प्रकार के होते हैं। पहला हो गया स्वर संधि, दूसरा हो गया यहाँ पे बताइए फटाफट तो व्यंजन संधि, और तीसरा हो गया बच्चों यहाँ पे कौन सा, तो विसर्ग संधि। तो यहाँ पे तीन प्रकार होती है, आप लोग अच्छे से इसको रीड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग अगले प्रश्नों की ओर मूव करेंगे और अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पे आ चुकी है और ये भी काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है और इसमें आपसे पूछा जा रहा है वैभव की यह मधुरशाला। जी हाँ, यहाँ पे वैभव की मधुरशाला जग पालन होने वाला किस कवि की कविता से लिया गया है। जी हाँ, यहाँ पे वैसे कवि की नाम बतानी है जो वैभव की यह मधुरशाला उनके कविता से लिया गया है, उस कवि की नाम बताइए आप लोग फटाफट यहाँ पे क्या होगा। जी हाँ, ऑप्शन ए है आपका Tulsidas, option B Jaishankar Prasad, option C Nirala और ऑप्शन डी पंत। जी हाँ, आप लोग बताइएगा बच्चों फटाफट यहाँ पे बताइए करेक्ट आंसर क्या होगी। तो अगर बच्चों आप सभी लोग ऑप्शन नंबर कितने को बताइए फटाफट यहाँ पे जल्दी से बताएंगे आप लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में करेक्ट आंसर आप लोग दीजिए इस प्यारे से क्वेश्चन का। तो जी हाँ बच्चों, अगर आप सभी प्यारे विद्यार्थियों की जवाब आ रही है option number B it is correct answer, यानी जयशंकर प्रसाद जी की कविता से यह कविता का सारांश यहाँ पे लिया गया है, ठीक है, वैभव की यह मधुरशाला। अगर मैं बात करूं बच्चों कि ये जो मधुरशाला है, ठीक है ना, इसकी रचयिता कौन है, इसके राइटर का नाम आप सभी को बताने हैं। तो जी हाँ बच्चों, इसके राइटर का नाम यहाँ पे बहुत ही प्रसिद्ध कवि हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा यह रचित यह कविता है। तो आप लोग यहाँ पे लिख लीजिएगा हरिवंश राय बच्चन। यहाँ पे पूछ दिया जा सकता है कि आप लोग बताइए मधुरशाला के राइटर का नाम क्या है, इसके लेखक कौन है, किनके द्वारा रचित यह कविताएं हैं। तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा हरिवंश राय बच्चन। जी हाँ, तो यहाँ पे ये बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन बच्चों आपके लिए, ठीक है, तो आप लोग इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। अगर मैं बात करूं तुलसीदास, तो बताइए तुलसीदास जी के द्वारा यहाँ पे रचित कौन सी का महाकाव्य है, कौन सी यहाँ पे रचित ग्रंथ है, बताइए आप लोग फटाफट। यहाँ पे तुलसीदास जी के द्वारा बच्चों यहाँ पे श्री रामचरितमानस उनके द्वारा ही रचित यहाँ पे महाकाव्य है। फिर उसके बाद यहाँ पे हनुमान चालीसा भी उनके द्वारा ही यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे ये सबको लिख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है, श्री रामचरितमानस। फिर उसके बाद बच्चों यहाँ पे क्या होगा, हनुमान चालीसा भी इनके द्वारा ही लिखा गया था।
दूसरा हो जाएगा बच्चों हनुमान चालीसा। और फिर उसके बाद बच्चों अगर मैं बात करूं निराला जी की, तो निराला जी के द्वारा प्रमुख यहाँ पे रचनाएं कौन-कौन सी आप लोग बताइएगा फटाफट यहाँ पे। तो निराला जी के द्वारा यानी इनका फुल नेम क्या है, तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के द्वारा प्रमुख रचनाएं यहाँ पे कौन-कौन सी आप लोग बताइएगा। तो रचना, जी हाँ बच्चों यहाँ पे देखिए अर्चना हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पे गीतिका हो गया, और यहाँ पे दो शरण जैसे प्रमुख कृतियाँ यहाँ पे निराला जी के द्वारा रचित रचनाएं यहाँ पे है, ठीक है। तो इन दो तीन का मैं नाम यहाँ पे आप सभी को लिख दे रहा हूँ, आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों यहाँ पे। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ पंत जी की, तो पंत जी के द्वारा आप लोग बताएंगे कि इनके द्वारा रचित रचनाएँ कौन कौन सी है। जी हाँ बताइए आप लोग फटाफट यहाँ पे। तो पंत जी के द्वारा भी बहुत ही ऐसे प्रमुख यहाँ पे रचनाएं हैं जो कि इनके द्वारा रचित है। जैसे मैं एक दो का नाम आप सभी को बता देता हूँ। युग पंथ जो कि 1949 में यह ग्रंथ लिखी गई थी, यह रचनाएं लिखी गई थी पंत जी के द्वारा। इनका फुल नेम सुमित्रा नंदन पंत जी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा इनके द्वारा युग पंथ जो कि 1949 में यह रचित ग्रंथ है। उसके बाद यहाँ पे स्वर्ण किरण है, इनके द्वारा ये रचनाएं 1947 में यहाँ पे रचित की गई थी। फिर ऐसे काफ़ी ऐसे इनके द्वारा रचनाएं हैं जो कि बहुत ही प्रमुख रचनाएं के तौर पे जाने जाते हैं। फिर तो जी हाँ बच्चों, तो यहाँ पे ये जो भी यहाँ पे लिखाए गए हैं तो आप लोग इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट होगा। चलिए इसके बाद हम लोग अगले प्रश्नों की ओर मूव करते हैं और अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पे आ चुकी है और ये भी काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है और इसमें पूछा जा रहा है इच्छा का परिभाषी बताइए। जी हाँ बच्चों, तो बताएंगे आप लोग इच्छा, अगर इच्छा का परिभाषी के बदले में अगर यहाँ पे लिख दिया जाएगा कि समानार्थी बताएंगे तो दोनों का अर्थ बच्चों एक ही होता है। मैं आप लोगों को प्रीवियस वीडियो में भी बता रखा हूँ कि परिभाषी शब्द या यहाँ पे समानार्थी शब्द भी पूछा दिया जा सकता है, ठीक है।
बच्चों हम लोग ऑप्शनों की ओर मूव करते हैं और ऑप्शन ए है हमारा उल्लास, ऑप्शन बी संप्रदा, ऑप्शन सी चपला और ऑप्शन डी कामना। जी हाँ बच्चों, तो यहाँ पे बताइएगा इस क्वेश्चन में करेक्ट आंसर क्या होगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगी, तो आप बताइए फटाफट यहाँ पे। तो अगर मैं बात करूँ इच्छा का परिभाषी शब्द यहाँ पे क्या होगी बच्चों, तो इच्छा का परिभाषी होगी बच्चों कामना। तो option D is the correct answer, ठीक है, कामना हो जाएगा। या आप लोग इसको चाह, लालसा, मनोरथ जैसे शब्द यहाँ पे क्या होंगे, यहाँ पे इच्छा का परिभाषी शब्द हो जाएंगे। तो इन सभी को भी आप लोग लिख लीजिए, काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लालसा या मनोरथ, ठीक है। अब यहाँ पे बात आई है बच्चों उल्लास की, तो उल्लास का आप लोग बताएंगे परिभाषी शब्द क्या होगी, तो उल्लास का बच्चों हो जाएगा आनंद हो जाएगा, मस्ती हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या होगा बताइए आप लोग, आनंद हो जाएगा। उल्लास के मतलब बच्चों खुशी होती है, तो इससे रिलेटेड यहाँ पे ये तीन चार यहाँ पे होंगे इसके परिभाषी, और कई भी परिभाषी होंगे। फिर उसके बाद संप्रदा का आप लोग बात बताइए यहाँ पे क्या होगी परिभाषी शब्द, तो संप्रदा यानी धन, दौलत, संपत्ति जैसे शब्द यहाँ पे क्या होंगे, इसके परिभाषी होंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे नोट आप लोग कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए चपला, चपला का चपला अर्थात यहाँ पे बिजली,
चपला किसको कहा जाता है बच्चों? तो बिजली को कहा जाता है। तो इसका यहाँ पे पर्यायवाची आपसे पूछा जा रहा है, तो बताइए आप लोग चपला का यहाँ पे क्या होगा? तो चपला का समानार्थी शब्द बच्चों हो जाएगा चंचला हो जाएगा, दामिनी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे और भी कई इसके यहाँ पे हैं पर्यायवाची शब्द, तड़ित हो जाएगा, ये सभी यहाँ पे क्या हो गए? तो चपला का यहाँ पे पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे, ठीक है। तो आप तो चलिए बच्चों, अब इसके बाद हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है और ये भी काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है और इसमें पूछा जा रहा है आपसे, आप लोग बताएंगे, काफ़ी प्यारा क्वेश्चन और काफ़ी फेमस ये क्वेश्चन है। यहाँ पे जम्मू शेख और अगलू चौधरी किस लेखक की एक प्रसिद्ध कहानी के पात्र हैं? जी हाँ बच्चों, यहाँ पे जम्मू शेख और अगलू चौधरी की बात की जा रही है, यानी यह एक बहुत ही फेमस राइटर के द्वारा लिखा गया है और इनकी ये कहानी जो लिखी गई थी काफ़ी फेमस हुई थी। तो जी हाँ बच्चों, अब आप लोग बताइए इस कहानी के शीर्षक क्या था और इस कहानी के लेखक कौन थे, बताइए फटाफट यहाँ पे। तो इस कहानी के शीर्षक बच्चों मैं यहाँ पे लिख दूं, पंच परमेश्वर था। जी हाँ, कौन सा बच्चों? तो पंच परमेश्वर। यह काफ़ी फेमस यह कहानी हुई थी बच्चों। तो इसके शीर्षक का नाम क्या था, यहाँ पे शीर्षक भी आपसे पूछ दिया जा सकता है, तो आप लोग याद रखिएगा पंच परमेश्वर। अब, अब तो आप लोग बताइए इस कहानी के अब लेखक कौन थे। मैंने तो शीर्षक आप सभी को बता दिया, अब लेखक की बात आई है तो लेखक बताइए। यहाँ पे ऑप्शन ए है Premchandra, option B Parsai, option C Phanishwar Nath Renu और ऑप्शन डी यहाँ पे नामवर सिंह जी। तो जी हाँ बच्चों, आप लोग बताइएगा इस कहानी के लेखक कौन थे, फटाफट बताइएगा आप लोग। इसके शीर्षक यहाँ पे पंच परमेश्वर थे, पंच परमेश्वर किसके द्वारा लिखा गया था, इसके रचयिता कौन थे। ऑप्शन यहाँ पे की ओर मैं बढ़ा तो ऑप्शन यहाँ पे डी भी गलत है, ऑप्शन सी भी गलत है और ऑप्शन बी भी गलत है, but option A is the correct answer. जी हाँ बच्चों, यानी यहाँ पे मुंशी प्रेमचंद्र जी के द्वारा यह कहानी को लिखा गया था। तो आप लोग यहाँ पे लिख लीजिएगा, मुंशी प्रेमचंद्र जी के द्वारा यह कहानी लिखी गई थी, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये क्वेश्चन रहा बच्चों, आप लोग इसको लिख लीजिएगा। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे नामवर सिंह, तो जी हाँ बच्चों, आप लोग बताइएगा नामवर सिंह के गुरु जी का नाम क्या था, बताइए आप लोग फटाफट यहाँ पे नामवर सिंह के गुरु जी का नाम क्या था। यहाँ पे क्वेश्चन आपके लिए बच्चों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन है, आप लोग बताएंगे नामवर सिंह जी के गुरु का नाम क्या था। ये बच्चों मैं आप सभी को यहाँ पे हिंट दे दे रहा हूँ, आप लोगों को आंसर बताने में काफ़ी सहूलियत होगी। तो मैं आप लोगों को यह बता दे रहा हूँ बच्चों कि ये भी बहुत ही फेमस आचार्य गुरु थे और ये और इनके द्वारा भी काफ़ी कविताएं, काफ़ी साहित्य इनके द्वारा भी लिखा गया था। तो उनका नाम आप सभी को बताना है, नामवर सिंह के गुरु जी का नाम बच्चों क्या था। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप सभी को इस प्यारे से क्वेश्चन का जवाब देनी है। एज होमवर्क के रूप में मैं आप सभी को दिए जा रहा हूं बच्चों, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम लोग अगले प्रश्नों की ओर बढ़ेंगे और अगला प्रश्न भी बच्चों आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है और ये भी काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है और ये भी संधि से रिलेटेड क्वेश्चन है। जैसा कि मैं आप सभी को बताया था, संधि का तीन प्रकार होता है, कौन कौन सा होता है, तो स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। तो ये विसर्ग संधि से ही यहाँ पे क्वेश्चन दी गई है, तो आप लोग बताइएगा बच्चों निम्नलिखित में कौन सा विसर्ग संधि का उदाहरण है। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे विसर्ग संधि का आपसे उदाहरण पूछ रहा है, तो आप लोग बताइएगा। तो विसर्ग संधि का पहले आप लोग ये जानो कि इसका डिफिनेशन क्या कहता है। विसर्ग के साथ जब किसी स्वर अथवा व्यंजन का मेल होता हो तो उसे हम लोग विसर्ग संधि कहते हैं। जी हाँ बच्चों, यह यहाँ पे डिफिनेशन को यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, आप लोग लिख लीजिएगा। उसके बाद आप सभी की ओर मैं आंसर की ओर मूव करूंगा और आंसर आप सभी को बतानी है बच्चों। पहले आप लोग डिफिनेशन लिखो फटाफट यहाँ पे। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे आप लोग नोट कीजिएगा विसर्ग संधि। तो विसर्ग संधि क्या कहती है, तो विसर्ग संधि के साथ जब किसी स्वर अथवा व्यंजन का मेल होता हो उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो विसर्ग संधि कहते हैं। तो चलिए अब हम लोग ऑप्शंस की ओर मूव करते हैं और ऑप्शंस में आप लोग को देखना है विसर्ग संधि किस में लगा हुआ है, किस ऑप्शंस में लगा हुआ है। ऑप्शन ए है हमारा जगत जोड़नाथ जगन्नाथ, ऑप्शन यहाँ पे बी हो जाएगा से जोड़ अन शयन, ऑप्शन सी निह जोड़ रौ नीरव और ऑप्शन डी पौ जोड़ अन पावन। जी हाँ बच्चों, अब बताइए यहाँ पे विसर्ग किसमें लगा हुआ है, व्यंजन, स्वर अथवा व्यंजन के साथ। जी हाँ बच्चों, तो बताइए यहाँ पे फटाफट option C is the correct answer. जी हाँ बच्चों, कैसे, तो यहाँ पे देखिए निह जो रौ नीरव होगा, बाकी इन सभी में लगा हुआ है तो नहीं लगा हुआ है बच्चों, तो option C is the correct answer. Definition के अकॉर्डिंग ही बच्चों यहाँ पे क्लियर हो गई कि विसर्ग संधि क्या कही। तो विसर्ग संधि में बच्चों विसर्ग होना चाहिए तभी हमारा विसर्ग संधि कहलाएगा और कहे जाएंगे बच्चों, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गई बच्चों। तो, तो जिस विसर्ग के साथ स्वर अथवा व्यंजन का मेल हो उसे हम लोग विसर्ग संधि कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे option C is the correct answer आपकी यहाँ पे हो गई, बाकी ये तीनों यहाँ पे ऑप्शन गलत है। तो चलिए बच्चों, आज की क्लास में हम लोग यहीं तक, फिर मिलेंगे हम लोग ऐसे ही इंफॉर्मेटिव क्लास, ऐसे ही इंटरेस्टिंग क्लास के साथ। तो आज की क्लास आप सभी प्यारे विद्यार्थियों को कैसी लगी, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। फिर और आपको एक सीरीज़ भी मैं लाऊंगा बच्चों, जो कि हर एक टॉपिक का अलग-अलग यहाँ पे होगी। तो चलिए बच्चों, आज के लिए यहीं तक, फिर मिलेंगे हम लोग। तो बाय बाय सभी को एंड गुड नाइट एवरीवन।